कि इन भिंडियों की खासियत यह हैं कि यह घर के च्छत के गमले में लगे हुई है आईए अब मैं आपको बताता हूं कि मैंने इन भिंडियों को बीच से कैसे तयार करा है और यह पोधे इतने बड़े इन गमलों में कैसे हुए है है आईये अब मैं आपको बताता हूं कि आप भी ऐसा कैसे कर सकते हैं लगाने के लिए गमला पहले से तयार है यह गमला करीब 12 इंच उछा है और इसका घेर है करीब 1 विट या 12 इंच का है यह पेरेश तयारे से बिट्टी भरी हुई है अब मैं इसमें बिंडी के बीच है इसमें रोख रूँगा और कुछ दिनों बाद आप देखेंगे इसमें अच्छे पल आएंगे इस तरह आप बिंडी या ओकरा को सफलता से अपने घर के दमलों या कंटेनर में लगा सकते हैं और उनसे एक परिवार के लिए अच्छी सबजियां ले सकते हैं जैसा कि आपने देखा में यह बीच है इसको यहाँ पर एक बोल करके मैंने इसको लगा दिये हैं करीब 45 दिन बाद यह बिंडी या उपरा है खाने लायक हो जाएगी बिंडी को मैंने करीब 10 गमलों में लगाया है वह हर गमले में या कंटेनर में दो बीच डाले हैं अब कुछ दिन बाद इसमें फ़ल आने लगेंगे और आगे आप इसका वीडियो में भी देखेंगे बिंडी या ओक्रा लगाना कंटेनर में बहुत ही असान है इसको आप अपने टेरस पर बालकनी में बड़ी असानी से लगा सकते हैं अब करीब 15 दिन बाद इस भींडी या ओक्रा है वो करीब 3-4 इंच का हो गया है और इसके फल आने में अभी और समय है कुछ दिन बाद इसमें फल आ जाएंगे आप देखेंगे करीब और करीब एक मेरे बाद इसमें फूल और फल आने लगेंगे इसलिए भिंडी को गमले या पोर्ट या कंटेनर में लगाना बहुत ही असान है और आप इसे अपने घर में लगा के और गैनिक सब्सक्राइब ले सकते हैं ये भिंडी को लगाए हुए अभी करीब 25 दिन हो गए हैं और कुछ भिंडिया काफी बड़ी हो गई हैं और कुछ अभी भी छोटी हैं और करीब दो सब्सक्राइब बाद इसमें फूल आने लगेंगे और हम इसकी सब्सक्राइब भी खा सकते हैं जब आपके कंटेनर या गमले में भिंडी करीब 6 इंज की हो जाए तब आप उसके आसपास खाट डाल दीजिए आप गमले में डारेक्ट यहां पर खाट डाल सकते हैं इसे पौधे अच्छे बढ़ेंगे और इसमें फल भी अच्छे आएंगे यह भिंडी को लगाए करीब एक मेहना हो गया है और यह काफी बढ़ी हो गई है करीब सब एक-एक फिट मूची हो गई हो गई है और कुछी दिनों बाद अब इसमें फूल आना शुरू हो जाएं जब गमलों के बिंडी में फूल आ जाएं तब आप उसमें आपके पास जो भी खाद हो उसको गमलों के अंदर डाल दीजिए समय आने पर आप इन बिंडियों की छटाई किजीएगा छटाई करने से बिंडियों का ज़ाधा उत्पादन होता है और मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाया था कि बिनडियी की कटाई या परूनी कैसे की जाए आप चाहें तो उस वीडियो को आप के उपर जो लिंक दि आना शुरू हो गए हैं आप देख रहे हैं इसमें फूल भी लगे हुए हैं और कुछी दिनों में सभी में फॉल आ जाएंगे तब यह खाने के लिए आप इसका प्रियोग अपने किचन में कर सकते हैं यह वीडियो वाला वीडियो आपको कैसा लगा इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही सभी शोशल मेडिया पर इसको जरूर शेयर कीजिएगा और गार्डिंग नियर टू चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए क्योंकि सब्सक्राइब करना फिल्कुल फ्री है सब्सक्राइब करने से जब भी कोई इस चैनल फे नया वीडियो पोस्ट होगा वो आपको सीधे मिल जाएगा फिर मिलते हैं गार्डिंग यह टू अर्गैनिक में किसी नई वीडियो के साथ सब्सक्राइब आप अपने घर पर गार्डिंग करते रहिए और गार्डिंग का मज़ा लेते रहिए जन्देवाद आप इन दोनों वीडियो को भी जरूर देखिए वीडियो